दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ पंद्रह बाई सत्ताईस HOUSE PLAN और ये आपका ग्राउंड और फ़र्स्ट दोनों होने वाला है। और ये हमने जिसके लिए डिज़ाइन किया था वो मिस्टर फिरोज यूपी कानपुर से बिलोंग करते हैं। ये प्लान हमने उनके लिए किया था। तो चलिए देखते हैं क्या हमने डिज़ाइन किया है। ये हमारी मेन एंट्रेंस है, ये पूरी छः फुट की है यहाँ से लेके यहाँ तक। और यही बाजू में जो है लेफ़्ट हैंड साइड में हमें सात फुट दस इंच बाय नौ फुट की एक शॉप मिल जाती है, दुकान। और यहाँ पे हम आराम से एक बाइक रख सकते हैं सीढ़ी के नीचे। उसके बाद हमारा सीढ़ी जो है खड़े में चढ़ाई कर रहे हैं, हम यहाँ से अप कर रहे हैं सीधे, और यहाँ पे हमारी बालकनी स्पेस लैंडिंग बनेगी। और यहाँ पे हमारा लॉबी एरिया है। लॉबी में क्या है कि आप यहाँ पे थोड़ा सा आपको स्पेस मिलता है कि कल को अगर आपको कूलर लगाना हो रूम के अंदर तो आप लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे वॉशिंग मशीन रख सकते हैं। और यहाँ पे आपका सेपरेट टॉयलेट, सेपरेट बाथ आपको मिल जाता है। ये चार बाई तीन फुट तीन इंच का ये बाथ है और चार फुट और चार बाई तीन का जो है आपका टॉयलेट है। अब यहाँ पे बेडरूम का साइज़ आ जाता है। बेडरूम का साइज़ पूरा पूरा हमने लिया है, पूरा जो है विड्थ है, जिसमें आपका शाफ्ट भी उसी के अंदर है। शाफ्ट का साइज़ तीन बाई तीन का है। और यहाँ पे बेडरूम का साइज़ आप देख लीजिए, चौदह फुट तीन इंच बाई नौ फुट छः इंच का हमने लेंथ लिया है इसका। यहाँ पे अलमारी मिल जाती है आपको और यहाँ से आपको वेंटिलेशन मिल जाती है। ये हो गया ग्राउंड फ्लोर। अब हम बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर की। फर्स्ट फ्लोर में हम यहाँ पे चढ़ जाते हैं। ये हमारा फर्स्ट फ्लोर का लैंडिंग स्पेस है। यहाँ से हम डाउन जाएँगे तो हमारा ग्राउंड फ्लोर आ जाएगा। ये हमें पूरी लॉबी मिलती है और यहाँ पे अगर आप चाहें तो इसको ओपन भी रख सकते हैं, लेकिन हमने इसको कवर किया है सीढ़ी के अंदर वॉल लगा के, विंडो देकर। और यहाँ पे एक दरवाज़ा भी दे दिया जिससे कि एक ये अलग से बालकनी दिखे। अगर आप चाहें तो इसको पूरा ओपन भी रख सकते हैं। उसके बाद हमारा जो है किचन आ जाता है फर्स्ट फ्लोर पे। किचन का साइज़ है सात फुट दस इंच बाय नौ फुट का। जितना शॉप का साइज़ है वही आपका यहाँ पे किचन मिल जाता है उसी साइज़ का। और यहाँ पे जो है हमारा एक टॉयलेट आ जाता है जिसमें वेस्टर्न टॉयलेट है। इसका साइज़ है छः फुट सात इंच बाय चार फुट का। यहाँ पे वॉश बेसिन, यहाँ पे डब्ल्यू सी, और अगर आप चाहें तो वॉश बेसिन को बाहर भी कहीं लगा सकते हैं अगर आपके पास अगर स्पेस मिले तो। और किचन में जो फ्रिज की स्पेस नहीं है, अगर आप चाहें तो थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करके आप रख सकते हैं यहाँ पे इस साइड में, लेकिन मैंने यहाँ पे रख दिया है फ्रिज। अगर आपको अच्छा लगे तो ठीक है, नहीं तो आप कहीं भी रख सकते हैं।
उसके बाद जो बेडरूम है, बेडरूम का जो साइज़ है, जो ग्राउंड फ्लोर का है, वो सेम फ़र्स्ट फ्लोर पे भी है, वही साइज़ हमने रखा है। इसकी मिनिमम जो कॉस्ट पड़ेगी आपको तीन से चार लाख मिनिमम कॉस्ट आपको लगने वाली है इसको बनाने में, एक फ्लोर। कॉलम साइज़ आपको नौ बाई बारह के आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे किसी की हेल्प हो सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।